सो हे गाइस, कैसे हो सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो फाइनली यार आज मैं बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के font को कैसे चेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से या फिर कुछ इस तरीके से। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे फॉन्ट्स दिए हुए हैं, आप अपने मनपसंद का यहाँ से चुन करके font लगा सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है। अब यहाँ पर जो है काफ़ी सारे लोग ये बोलने वाले हैं कि भाई मेरा सैमसंग का स्मार्टफोन है, रियलमी का है, ओप्पो का है, एमआई का है। तो यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोलना है, क्योंकि ये जो ट्रिक मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ये ट्रिक काम करती है सभी स्मार्टफोन पर। फ़र्क नहीं पड़ता आपका स्मार्टफोन कौन सा है, किस कंपनी का है, ये ट्रिक सभी स्मार्टफोन पर काम करने वाली है। तो वाकई में यार ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे बोला भी था कि भाई आप एक ऐसी वीडियो बनाओ जिसमें बताओ कि हम अपने स्मार्टफोन के font को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो फाइनली यार ये वीडियो लेकर के आ चुका हूँ। बस मेरी मेहनत को सफल कर देना इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके। चलिए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी मैंने अपने स्मार्टफोन को नॉर्मल font पर कर लिया है, जो font स्मार्टफोन के अंदर आते हैं वही font सेट कर लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को font चेंज करके दिखाऊंगा पूरा लाइव प्रूफ। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर जो है हमें सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। एक ऐप है, इसको जो है आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे टाइप करना है जेड font, जेड font आपको टाइप करना है और फ्रंट पर एक ऐप आपको दिख जाएगा, इसी को जो है आपको इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन के अंदर। चलिए इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको जो है इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करेंगे यहाँ पर जो है परमिशन मांगेगा तो आपको जो है अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको क्लोज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है इस ऐप के अंदर कुछ ऐड आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री ऐप है इसलिए ऐड यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको टैप करना है, देन फिर से टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना है क्या, यहाँ पर जो आपको देखने को मिल जाएंगे बहुत सारे ऑप्शन, इमोजी, कलर। यहाँ पे आपको जो है स्टाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर याद रहे कि आपके स्मार्टफोन के अंदर जो है इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर अभी जो है इंटरनेट मेरा स्लो है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे font आने स्टार्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखना है आपको कि सेट कैसे करना है। यहाँ पर थोड़ा सा जो है टफ सेटिंग है, तो अभी जो है हम यहाँ पर कोई एक नॉर्मल सा चूज़ कर लेते हैं कोई भी। तो कौन सा चूज़ करें, ये वाला हॉलीडे यहाँ पर हम चूज़ कर लेते हैं। तो मुझे जैसे कि ये वाला font सेट करना है, तो यहाँ पर जो है हमें सबसे पहले डाउनलोड पर क्लिक करना होगा। ये font जो है डाउनलोडिंग हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सेट का, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहाँ पर जो है font चेंजिंग मोड दिया हुआ है, Samsung, M I, Huawei and Vivo, Oppo and Realme, Tecno and Infinix, सारे यहाँ पर जो है फ़ोन दिए हुए हैं। जिस भी कंपनी का फ़ोन है आपका, उसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप गलत चूज़ करेंगे तो जो है यहाँ पर आप font चेंज नहीं कर पाएंगे, इसलिए सही चुनें, जो आपका स्मार्टफोन है वही चुनें, ठीक है। यहाँ पर जो है मैंने रियलमी पर क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जो बीच में ऑप्शन है इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको ओके कर देना है और यहाँ पर जो है आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है ये परमिशन मांग रहा है, इसको अलाउ कर देना है एंड बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा इंस्टॉल का, यहाँ पर जो है आपको इस font को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद क्या करना है आगे मैं आप लोगों को बताता हूँ। अभी यहाँ पर जो है आपको करना क्या है, यहाँ पर जो है आपको बैक आ जाना है, आप कुछ नहीं करना है, बैक आ जाना है, पूरा बैक आ जाना है। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जाने के बाद यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेज एंड रीजन का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको रीजन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है इंडिया सिलेक्ट होगा। यहाँ पर जो है आपको म्यांमार पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जो है बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर एक और सेटिंग करनी है आपको, यहाँ पर जाना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा सपोर्ट डाई कैरेक्टर्स, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके font जो हैं वो चेंज हो जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि font चेंज हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सारे फॉन्ट्स चेंज हो चुके हैं। यहाँ पर जो है ऐप वगैरह के font भी आपको जो है चेंज दिखेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं खुद ही। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर चेंज हो जाते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको फिर से कोई नया font चेंज करना है तो उसके लिए आपको जो है फिर से इसी ऐप के अंदर आना है, जेड font के अंदर, और यहाँ पर जो है आपको स्टाइल इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको सारे font दिख जाएंगे। चलिए मैं एग्जांपल के लिए एक बार फिर से सेट करके दिखा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो है font चेंज करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो यहाँ पर मैं ये बोल्ड वाला ले लेता हूँ, तो ये है बोल्ड। तो यहाँ पर जो है डाउनलोड पर क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद फिर से सेट पर क्लिक करना है। उसके, उसके बाद आपको जो है फिर से वही करना है कि आपका जो फ़ोन है वही सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो है फिर से जो है सेकेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड ओके कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉल, ये जो है font हमारा इंस्टॉल हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको बैक आ जाना है, ओके कर देना है, बैक आ जाना है। अब यहाँ पर जो है चेंज कैसे होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी वही font सेट है जो पहले सेट था। तो यहाँ पर जो है आपको जाना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर। देन यहाँ पर जो है जो ऑप्शन ये
सपोर्ट डाई कैरेक्टर वाले ऑप्शन को ऑफ करना है और फिर से ऑन कर देना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा font जो है वो चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है font को चेंज करते हैं। I hope कि आप सभी को पता लग गया होगा कि कैसे यहाँ पर जो है font को चेंज किया जाता है। ये ट्रिक सभी स्मार्टफोन पर काम करने वाली है, तो जाइए फटाफट जो है font को चेंज कीजिए। और ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए। नमस्कार, मिलता हूँ एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।